अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो सबसे पहली बात तो जो झाड़ू वाली चुड़ैल है, झाड़ू वाली चुड़ैल इतना आ, मतलब मरियम के लिए, मरियल फसाद के लिए इतना जो लेक्चर दे रही थी, आ, पूरी बात क्यों नहीं बताती है? और इतने ढोंग धतूरे, इतने नाटक चैनल के लिए, डॉलर के लिए करती है जिसकी कोई हद नहीं है, ठीक है। तो ये जो इतनी ज़्यादा हमदर्द बनी है, पहले तो कह रही है कि सऊदी में बादशाह वाली ज़िंदगी गुजार रही थी वो, वहाँ से वो हट गई है तो उसके ऊपर क्या बीतेंगी। फिर कहती है कि वो कौन कौन से हालातों से गुजर के आई है, हमें बड़ा तरस आ रहा है, उनके लिए दुआ करो, उनकी सास के लिए दुआ करो, अम्मी के लिए दुआ करो। अरे भाई पहले तू खुद के लिए तो दुआ करवा ले, खुद के लिए दुआ करवा ले, ज़रा बच्चों को नहला धुला लिया कर। पूरा दिन बस चुगलखोरी में लगी रहती है, पूरा दिन ये इसके घर में क्या हो रहा है, उसके घर में क्या हो रहा है, आ, किसके घर में कैसे नाक घुसेड़ूं, कैसे सलमा के घर में झगड़े लगाऊं, कैसे सितारा की पिक्चरें लीक करवाऊं, कैसे सितारा की वीडियोस लीक करवाऊं, कहाँ पे किसको सिंपैथी दूं जो मुझे शाउट आउट मिले। ये सब करने से थोड़ा सी टाइम निकाल के ना अपने बच्चों पे भी ध्यान दे दिया कर, ठीक है। अपने बच्चों पे थोड़ा ध्यान दे दिया कर। वहाँ जाती है तो आयत को नहला धुला के इतना साफ सुथरा रखती है, और यहाँ पे तेरी बेटियों की तो हालत देख, उनका कोई मुंह ऐसा लगता है कितने महीनों से नहीं धुलाया है। तो थोड़ा बच्चों पे ध्यान दे दे, बस कर दे। इतनी लालच, इतनी लालच औरतें तुम लोग के कंजर बिरादरी में है ना, इतनी लालची औरतें कि हमने है ना तुम लोग को देख के जाना है कि लालच किसे कहते। और एक दो नहीं, पूरा के पूरा कंजर टरापा टपरा, हाँ टपरा जो है ना तुम्हारा, हद कर दिया है वाईटी पे तुम लोगों ने, हद पार कर दी है। वहाँ जाती है तो अच्छे से अपनी जॉब करती है और टंडलगिरी करके दिखाती है, इसके डायपर चेंज करना, आयत के मुंह हाथ धुलाना, नहलाना, तैयार करना, और यहाँ पे यहाँ पे तेरी वही गंदगी चालू। अपने बच्चों के ऊपर ध्यान ही नहीं देती है, पता नहीं कितने कितने महीनों तक के बच्चे बिना मुंह धोए घूमते रहते हैं और तुझे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो दूसरों के लिए दुआएं कम करवा, पहले अपने घर में ध्यान दे, ठीक है। तो पहले तो हम ये मरियम की पूरी बात और जो सच्ची बात है ना वो बताते हैं, जो कि इन लोग नहीं बताएंगे, बिल्कुल भी नहीं बताएंगे। तो ये जो झाड़ू वाली चुड़ैल है नजमा, जो इतनी हमदर्द बन रही है, तो मरियल फसादन है जो, वो मेन किसकी सपोर्टर है, मेन किसकी मतलब ब्लैकमेलर है, पिटारा की है। तो पिटारा के मुंह से तो हमने ऐसा कोई दुख नहीं सुना मरियल फसाद के लिए, इसका क्यों इतना मतलब ममता उबल रही है? हाँ, इसकी क्यों इतनी ममता उबल रही है? तो इसके जगह पे मुझे लगता है पिटारा को इतनी ममता दिखाना चाहिए था फसादन के लिए, वो क्यों नहीं दिखा रही? क्योंकि सारी बात हुई है ना भाई, डील हुई है, डील हुई है तो कैसे वो ममता दिखाएंगी? इसको पता है कि डील के मुताबिक सारा कुछ हो रहा है। अब डील क्या हुई है वो सुनिए। जब सितारा सऊदी गई थी तो मरियल फसाद को आ, मतलब उसको अपने घर ले जाना था, तो बिना बताए, बिना इन्फॉर्म किए, बिना कुछ बोले इनके दरवाजे में जाके आ, खड़े हो गई, ठीक है। मतलब पहले आई थी, बोल के आई थी, पहले तो बोल के आई थी कि मैं इससे मिलने आ रही हूँ, हालांकि सितारा को नहीं मिलना था। सितारा ने कहा था मैं अभी अभी आई हूँ, मैं अभी किसी से नहीं मिलना चाहती हूँ और मैं ये सब मतलब शाउट आउट वगैरह नहीं देना चाहती हूँ। लेकिन वो इतनी ढीठ औरत, वो फ़ोन पे फ़ोन, फ़ोन पे फ़ोन कर कर के कर कर के इतना परेशान कर दी थी कि सलमा ने कहा कि चलो छोड़ो, थोड़ी देर के लिए मिल लो, अगर तुम्हारे मिलने से किसी का भला होता है तो मिलो और दफ़ा करो ये बात को, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ़ोन आ रहे। तो वो बंदी को फिर हाँ बोला गया, वो बंदी घर पे गई, खाना वाना खाई, मिली और फिर उसे इन लोगों ने दफ़ा किया कि चलो बला टली, मिल के चले गई, शॉर्ट आउट मिल गया, बला टली। अब वहीं पे ये रुकी रही है, नहीं गई अपने घर पे, मरियल फसाद अपने घर पे नहीं गई। दूसरे दिन वापस से बिना बताए, बिना कोई इन्फॉर्म किए, बिना कॉल किए आके दरवाजे में दरवाज़ा ठोकने लग गई। तो इन लोगों ने देखा कि ये आई है, तो इन लोग नहीं चाहते थे कि मतलब वापस से, मतलब ये सितारा नहीं चाहती थी मीटअप करना और शॉर्ट आउट वगैरह देना, तो इन लोगों ने मना कर दिया कि मतलब आज नहीं मिल पाएंगे या कहीं पे भी जा नहीं पाएंगे, ऐसे वैसे। सितारा बहाने कैसे बना लेती है पता है ना, तो नहीं करना था सितारा को। तो भी ये बंदी कितनी देर तलक के दरवाजे में खड़ी थी, हटने को तैयार ही नहीं थी, बैल पे बैल बजा रही है, दरवाज़ा पीटे जा रही है, कंठाल के फिर इन लोग जाके दरवाज़ा खोले। तो ये बंदी अब भी चलो मेरे साथ, अब भी मेरे घर चलो, अब भी चलो, ऐसे करके हाथ पकड़ के ऐसे कर रही थी जैसे कि पता नहीं छः महीने की छोटी बच्ची है। मतलब अपने चैनल के शॉर्ट आउट के लिए इतना ज़्यादा मतलब।
गिर गई थी ये फसादन हाथ पकड़ के खींच रही है, नहीं मेरे साथ अब भी चलो, अब भी चलो। तो फिर सितारा ने वहाँ पे अम्मी ने और सलमा ने कहा कि जाने दो एक दिन के लिए, हाँ चली जाना। तो बोली मैं अभी तो नहीं आ रही हूँ, लेकिन मैं आपको इधर ज़रूर आऊँगी, मैं एक दिन के लिए ही सही लेकिन आऊँगी ज़रूर। नहीं एक दिन के लिए नहीं, दो तीन दिन के लिए आना, ये वो दुनिया भर के इसने ड्रामे की। तो फिर सितारा ने उसकी अम्मी और सलमा के आ, समझाने पे हाँ बोल दी। और उसके बाद में फिर आप लोगों ने देखा ही था सितारा ने दो दिन का बोल के, लेकिन सितारा भी मतलब कमती की नहीं है, आप लोगों को पता ही है ना, उसने अच्छे से गेम खेली और फिर गई इसके घर पे। अब वो गेम क्या था, वहाँ पे रुकने वाला गेम था उसका, कि यहाँ पे उसने फसादन को बोल दी कि मैं एक ही दिन के लिए आऊँगी और मेरी टिकट का भी ये वो कर दो और गोचू को भी बताओ कि मैं चाहती हूँ कि ये मेरे इधर रुके दो दिन, इसके लिए ना तुम सितारा को रुकने दो, टिकट दो तीन दिन की और आगे करवा दो। ऐसे करके फसादन के साथ गेम खेली और अम्मी के पास में ये गेम खेली कि फसादन मुझे बुला रही है, इसके लिए मुझे दो दिन टिकट आगे करना पड़ रहा है, तो आप समझाओ गोचू को। फिर इसने फसादन से पैसे निकलवा के अपनी टिकट का जो भी खर्चा था, टिकट आगे करवाने का था, वो सब भी करवा ली। इस तरह से इसने शॉर्ट आउट का पैसा वसूल की, किसने, सितारा ने। तो ऐसे की सितारा ने गेम। और जब सितारा वहाँ पे गई थी तो आप लोग यकीन नहीं करोगे कि फसादन ने मतलब इसके डॉलर को, इसके चैनल को और पैसे को देखते हुए फसादन ने क्या ऑफ़र रखी। फसादन ने इतने इतने से बच्चों का रिश्ता तय करने की ऑफ़र रखी। आयत को अपने बेटे के लिए सितारा से फसादन ने मांगी, तो सितारा ने कुछ भी जवाब नहीं दिया। उसने कहा देखते हैं, बात करते हैं, जो भी होगा मैं बता दूंगी। और ये कोई हैरत की बात नहीं है कि इतने इतने से बच्चे, क्योंकि इनके इधर चलता है। मैंने ऐसा सुना है कि जो सराइकी और पता नहीं कौन है ना ये लोग ढोल बजाने वाले, अब मुझे पता नहीं है पूरी तरह से, लेकिन मैंने सुना है इनके इधर चलता है ये सब, फसादन के इधर भी चलता है और पिटारा लोग के घर पे भी और इनके भी मतलब बिरादरी में ये सब चलता है। तो उसने ये जवाब दे दी और वो बात वहीं पे रुक गई। अब इसके बाद में जब फसादन को पता चला है कि आयत मतलब गोचू की औलाद नहीं है और मतलब नहीं कहना चाहती हूँ मैं कि कैसा बच्चा है वो, उसमें उसकी गलती नहीं है, उसकी माँ की गलती है ना कि उसने जायज़ तरीके से निकाह करके वो बच्ची को नहीं पैदा की, तो उसमें बच्ची की गलती नहीं है।
जब इसको पता चला कि बच्ची ऐसी ऐसी है तो इसने वो बात को ना छेड़ते हुए आ, सारी कुछ इंक्वायरी निकाली। जैसे कि आप लोगों ने इसकी वॉइसें सुनी है कि कहीं पे भी लेट जाते हैं, किसी का ही बच्चा पैदा कर लेते हैं, कहीं पे भी अफेयर चला लेते हैं, कितने नीच लोग हैं। ऐसी सब वॉइसें सुनी ना, तो ये सब सुनने के बाद में फिर इसने आयत वाले टॉपिक को तो छोड़ दिया, लेकिन इसने फिर सितारा को ब्लैकमेल करते हुए, क्योंकि देखो हर एक किसी से मरियम की ना हर एक किसी से बात हुई है, चाहे फिर वो उसका पुराना आशिक कोई हो उससे बात हुई है, आ, ये असगर भाई हो उससे भी पूरी बात हुई है, एजाज़ हो उससे भी पूरी बात हुई है। तो मरियम को सारे किस्सों का, कहानियों का सितारा के पता है। मरियम को सारा कुछ पता है कि सितारा का किससे क्या अफेयर है, सितारा ने किसका बच्चा पैदा किए, सितारा ने किसके साथ में क्या क्या गंदगी की है, और सारा कुछ मालूम मालूमात लेने के बाद में, सारे प्रूफ लेने के बाद में, वॉइस से रिकॉर्ड करने के बाद में मरियम ने सितारा को ब्लैकमेल की। और ब्लैकमेल ही कहूँगी ना मैं, ऑफ़र देना या ब्लैकमेल करना। सितारा मान कैसे गई ये बात को? ब्लैकमेल नहीं की होती तो सितारा और माने जो अपनी सगी बहन का अच्छा नहीं करती है वो मरियल फसाद का अच्छा करेंगी, मैं नहीं मानती। तो फिर सितारा को ब्लैकमेल इस तरह से की कि मैं और तुम मिलके बिजनेस करेंगे। आ, मेरे मियाँ जो आ, क्या कहूँ बहुत ही ज़्यादा गिरे हुए और सेम टू सेम घोंचू की तरह है, तो वो मेहनत करेंगे क्योंकि वो वेला बैठे रहता है, सिर्फ खाता रहता है, तो मैं उसको मेहनत गधा मजदूरी पे लगाऊंगी और तुम पैसे लगाओ और हम दोनों मिलके करेंगे बिजनेस, ठीक है। तो आप लोग जो पूछ रहे थे ना कि गोचू क्यों गया है, गोचू इतने टाइम से क्यों है, गोचू वहाँ पे क्यों मरा पड़ा है, क्यों नहीं आ रहा, तो गोचू सारी तैयारियां कर रहा है वहाँ पे बिजनेस करने की। जैसे कि मैंने बता भी चुका है कि ये लोग वहाँ पे कोई होटल वगैरह खोलने वाले हैं, तो गोंचू तैयारियों में लगा हुआ है, पैसा लगा रही है सितारा। और अब वो जो बिजनेस है ना होटल का, वो सितारा मरियम मिलके करने वाले। तो वो बिजनेस करने के लिए मरियल फसादन सऊदी छोड़ के पाकिस्तान आई है, लेकिन यहाँ से अब इन लोग जाके दुबई में शिफ्ट होने वाले हैं। क्योंकि मैंने बताया था ना कि ये नहीं हो सकता है कि सितारा हमेशा के लिए शिफ्ट हो, ये मैं नहीं मानती। हाँ ये हो सकता है कि आओ जाओ आओ जाओ करते रहेंगी वो, हाँ, लेकिन किसी ना किसी को वहाँ पे रुकना तो पड़ेगा। तो हो सकता है कि मरियल फसादन कंपलसरी वहाँ पे रुके और सितारा पिटारा आती जाती रहे। इस तरह से इन लोग वहाँ पे मिलके बिजनेस करने वाले हैं, जिसके लिए हाँ मरियल फसादन आई है। लेकिन ये दूसरों का नाम डाल रही है कि इसने मुझे वहाँ से ये करवा दिया, वहाँ से निकलवा दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। मरियल फसादन को मैं एक मैसेज ज़रूर देना चाहूँगी कि करवाया तो तुम्हारी हरकतों नहीं है, किया अल्लाह ने है, ठीक है। भले ही तुम अपनी मर्जी से ये सोच के ड्रामे करके निकली हो, लेकिन तरस आता है तुम्हारे ऊपर कि अल्लाह की सर ज़मीन से तुम्हें अल्लाह ने बेदखल कर दिया। भले ही तुम लालच में वहाँ से निकली हो, लेकिन निकाला तो ऊपर वाले नहीं है ना तुमको। और ये तुमको तुम्हारी करनी की सज़ा मिली है कि इतनी अच्छी सर ज़मीन छोड़ के तुम गंदगी में आ गई। गंदगी मीन्स पिटारा के झोल में आ गई, ठीक है। बाकी जो तुम ड्रामे कर रही हो ना, इसने निकाला उसने निकाला, इसका नाम डाल उसका नाम डाल, तो तुमको पता है कि यहाँ पे कोई भी चीज़ छुपती नहीं है। आज नहीं तो कल तुम्हारे प्रूफ भी सामने आएंगे, जो थोड़े बहुत आ चुके हैं, पूरी तरह से आएंगे। जो बातें, जो डील और जो कुछ भी तुम लोगों के बीच में कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है, डील हुई है, तो वो डील के ऊपर तुम लोग वर्क भी तो करोगे ना। और जब वो डील के ऊपर तुम लोग वर्क करोगे तो पब्लिक को दिख जाएगा, फिर सारी कुछ सच्चाई सामने आ जाएंगी, ठीक है। तो ये ढोंग धतूरे करना, सिंपत्ति लेना बंद कर। सितारा की कॉपी है ना तू, तो सितारा की तरह हरकतें तो जरूर करेंगी। अभी तो ये पूरी सितारा बनेगी। अब जैसे कि इसने ड्रामा शुरू कर ही दिया है, आ, नौकरी चले गई, ये याद है ना आप लोगों को, आंसू एक भी नहीं थे, लेकिन नाक पे अच्छे से टिंट लगा के इसने बहुत अच्छा ड्रामा किया था। वही ड्रामे को आगे बढ़ाते हुए इसने अभी ड्रामा किया है और इसने पूरी तरह से नहीं बताया कि हाँ मैं ये आ, पाकिस्तान उतरी हूँ, यहाँ से मैं यहाँ जा रही हूँ, मैंने टैक्सी की, मैंने ड्राइवर या गाड़ी आई है, या हम लोग यहाँ रुके वहाँ रुके, ऐसा कुछ प्रॉपरली तो बताया नहीं है। बाकी डील इसकी यही हुई है सितारा के साथ में कि इन लोग मिलके बिजनेस करने वाले हैं, वो भी दुबई में। तो देखते हैं आगे ये क्या करते हैं क्या नहीं करते, जो भी करेंगे वाईटी पे तो दिखाएंगे ही दिखाएंगे। तो इसका जितना भी अभी ड्रामा चालू है ना, ये सारे ड्रामे है ना इनके सामने आ जाएंगे। बाकी जो मैंने कहा था ना कि अल्लाह इनको वहाँ से रफा दफा कर रहा है, जो लोगों ने गंदगी का साथ दिया था वो बात तो एकदम सही है। कुछ लोग हो चुके हैं, कुछ लोग और अगर नहीं हुई है, ये ड्रामा कर रही है, वहीं पे रह के बता रही है कि मैं पाकिस्तान में हूँ, तो बहुत जल्दी हो जाएंगी। क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि अल्लाह की जो सरजमीन है ना, अल्लाह वहाँ पे गंदे लोगों को बहुत कम रुकने देता है। फटाफट वहाँ से उठा के जहाँ पे उनकी औकात है ना वहाँ फेंक देता है। तो इसका भी वो टाइम बहुत जल्द आने वाला है। ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।